Hello everyone, welcome back to my channel PK Kala. Friends, आज की वीडियो में हम करेंगे एन जी साउंड। एन और जी, एन और जी क्या है? कॉन्सोनेंट। एन और जी को मिलाकर जो साउंड क्रिएट होगा और उनसे जो वर्ड्स बनेंगे वो हम आज की वीडियो में सीखेंगे फ्रेंड्स। तो बहुत ध्यान से देखना है आपको वीडियो, बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो है। बच्चे छोटे-छोटे वर्ड्स सीखेंगे इस साउंड से, एन और जी को मिलाकर जो वर्ड्स बनेंगे वो सीखेंगे, जो वर्ड्स उनको बच्चों को बुक रीडिंग में हेल्प करेंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और जो फर्स्ट टाइम वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को subscribe भी कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम बात कर रहे थे हम एन और जी साउंड की। एन और जी क्या है? दो कॉन्सोनेंट हैं। जब दो कॉन्सोनेंट साथ में जुड़ जाते हैं तो क्या बन जाता है? एक साउंड, एन और जी। मतलब इसे हम ये भी कह सकते हैं consonantsdigraph. Consonantsdigraph मैं बहुत पहले वीडियो बना चुकी हूँ, उसमें भी मैंने कुछ साउंड बताए थे, कुछ उसमें मैंने वर्ड्स भी लिखवाए थे। अगर आपने मेरी वीडियो वो नहीं देखी होगी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूँगी फ्रेंड्स में। एन और जी को मिला के साउंड बनेगा ंग। क्या साउंड बनेगा? ंग। तो चलिए अब वर्ड्स करेंगे हम। जैसे सपोज हमने पहला वर्ड लिखा, फर्स्ट वर्ड is क इंग, क इ ंग, किंग, क इंग king. Next word is ल अ ंग, क्या बना? लॉन्ग। ऐसे स्लोली स्लोली हमने बच्चों को सिखाना है। अगर बच्चों को फोनिक आते होंगे तो बच्चा बहुत इजीली इन वर्ड्स को लिखना सीखेगा और प्रोनाउंस करना भी सीखेगा। फोनिक की वीडियो भी मैं ऑलरेडी चैनल पर बना चुकी हूँ फ्रेंड्स, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। Now third word is thing. अब थिंग कैसे लिखेंगे हम? टी एच, टी एच लिखा हमने, क्या बना साउंड? थ, ई और ंग, थिंग। नेक्स्ट वर्ड इज ल अ। एल को क्या बोलते हैं हम? फोनिक साउंड क्या होता है एल का? ल। और यू का साउंड क्या होता है? अ। तो ल, अ और कौन से साउंड की बात कर रहे हैं हम? ंग।
ग, लंग। क्या बना? ल अ ंग। Right. Now next word is strong. S T. S का साउंड क्या हुआ? स, और टी का साउंड ट, तो स्ट हो गया। र, र का साउंड आ रहा है आर, ओ, ओ आ गया अंग, तो क्या बना word? Strong. King, long, thing, lung, strong. Now next word is bring. Bring कैसे लिखेंगे हम? ब र ई। बी का साउंड फोनिक क्या हो गया? ब, और आर का साउंड र, और आई का साउंड ई। और कौन से साउंड कर रहे हैं हम? एन और जी। एन और जी का साउंड क्या बताया मैंने अभी? ंग, ब्री ंग, bring. Next word is tang. तो क्या लिखेंगे हम? ट ए ंग। क्या बना? टैंग। ट ए ंग, टैंग। कैसे? पहले हमने टी लिखा, फिर ए लिखा और एन और जी, तो क्या बना? ट ए ंग, tang. Right. Next word is sing. स इ ंग, बन गया ना सिंग। स इ ंग, sing. The next word, uh, next word is gang. ग ए, ए का साउंड आ रहा है, ए आ गया, और कौन से साउंड कर रहे हैं हम? ंग, ग, गैंग। ग एंग, ग एंग। एन को थोड़ा हमने अंदर को ले जाना है टंग की। ंग, gang. Now last word is wing. Wing तो सबको पता है। विंग मीन्स क्या होता है? यस, बर्ड्स के जो फेदर्स होते हैं, विंग्स होते हैं, पंखों को बोलते हैं विंग्स। तो हम क्या लिखेंगे? वाह, वह साउंड आ रहा है तो डब्ल्यू आ गया। ई ng wing. Read out these words. King, long, thing, lung, strong, bring, tang, sing, gang, wing. So frnds, आप इस तरह से बच्चों को NG soundwords practice में डेली करा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को subscribe भी कर दें। मिलते हैं हम तब तक और अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियोस में। Till then bye bye and take care.